तो आज हम देखने वाले परासररदाब द्रधारण की बर्कले हार्टे विधी बहुँचाता मुश्च इम्पोर्टेंट है इसे एक दम असाली से चितर से हम समझेंगी कैसे होता इसका परासररदाब करने धारण ठीक है कैसे पिछना नौरा दाब लगा जाता है इससे परास तो देखो वैज्यानिक थे बर्कले और हाटले तो देखो बात हो रही बर्कले और हाटले द्वारा प्रस्तुत विधी एक अप्रत्यच विधी है किसकी अप्रत्यच विधी है परसररदाब ने धारण की ठीक है तो बर्कले और हाटले विधी द्वारा जो प्रस्तुत वि चित्र को समझने से पहले आप एक चीश whereby agar도 पारगम जिल्ली का होती है आर्द पारगर्म जिल्ली वो जिल्ली होती जिससे केवल विलायक के अडू ही बाहर निकल सकते हैं ठीक है जब यह बात जानो कि तब यह चितर समझ में आएगा विलायक के अडू ही इससे बाहर निकल सकते हैं, विले के अडू नहीं, क्योंकि विले के अडू को जाने नहीं देता, केवल विलायक के अडू को जाने नहीं तो आप बात यह जान चुके ठीक है तो आप देखते हैं होता क्या इस चित्र में इस चित्र में आप यह जो देख रहे हो यह पूरा डिब्बा जैसे जो मना यह इक इस्टील का पातर होता है ठीक है आप यहां पे क्या होता है यहां पे जो आपका यह आपका औरेंज ओला भ प्लेक आडव नहीं जा सकते हैं आप इस जो आपका इस तिल का पातर है इस पर एक पिश्टल की एक अभी बताएंगे किसलिल लगा है और यहां पे डाप पढ़ने के लिए विए दाप गेज– लगा thirty दूसरे सिरे पर आपको थिसल फनल के आकार की एक दाड़दार नली लगा देना है ठीक है तो ये बात हो गई चितरी आप देखती है चितर काम कैसे करता है तो चलो इसको काम कराते है आप देखरो जो इस्टील का पातर है इसमें विलियन भरा हुआ है और ये जो सरन नली इस इस तरह नली के बार आप आपको बता है कि अर्दपार्गम जिल्ली से क्यों विलायक कडू बाहर निकल सकते हैं तो आप देखो क्या होगा जब अर्दपार्गम जिल्ली है इससे विलायक कडू बाहर निकलने लगेंगे ठीक है विलायक कडू क्या करेंगे बाहर निकलने लगेंगे और धीरे-धीरे क्या होगा यह विलायक का क्या होगा देखो यहां पर यह लगी आपकी यह क्या है आपकी दाड़दार लली है ठीक है थिसल फनल क्या करकी तो इसमें क्या होगा जब इसका यह आपका तो देखो यह आपका पूरा यहां तक भरा होता है ठीक है यह इस ग्लास का पानि में डाल दो तो यह वाला ग्लास खाली होगा कि नहीं होगा आपको बताघ जब अगया में का दो है नीचे आने लगता है आप जब इस्तर नीचे आने लगता है तो इस क्रिया को कहते परह सरण अपright आप परह सरण दाप की बात करते है तो जो विलायक विल्यन की और जा रहा जितना पहले था अभी भी उतना रहें विलाइक विलियन की ओर ना जाए तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा ये जो पिश्टन आपको लगाये गया है इसका काम क्या है कि इस से दाब लगाये जाता है इस विलियन पर दाब लगाये जाता है इस पिश्टन भोरा और इस दाब गेस से दाब को मतलब हमाद कि अब आपका अब हम की विलाइक क्या का रहा था विलाइक की उर जा रहा था जिससे इसका इस्तर घट रहा था मतलब कि पड़सर हो रहा है अर्थ पारगन जहली से विलाइक जा रहा है परसरड हो रहा है आप परसरड दाब लगाए गया उपर से क्योंकि हमें विलाइक के प्रवाह को रोकना है तो उपर से पिश्टन दौरा दाब लगाए गया जब आपका परसरड को रोकने के लिए जो आवस्ट्य दबाहे दाब होता है उसे कहते हैं पर आप इसकी थोरी परते जिससे आपको असानी से समझने है तो देखो कहा गया बरकले और हाटले दौरा प्रस्तुत विधी एक अप्रक्षच विधी है इस विधी में अर्धपार्गम जिल्ली दौरा विलायक से पर्थक विलियन में बाहदाब लगाए जाता है आप देख रह रहे हैं तोट भिलियन में आपको इसे रोकक विल्ली दौरा गयांगे व और परते च्श्क विलियन में समझ है है इस व्यांपे विल्ली लगते है आपको पता है है सरन नली लगे है अंदर य औरड़ वर्ण में copper ferocyanide की आपको बताएगा था वीडियो में परस रहधाले में कि सबसे ज़्यादा अच्छी जिल्ली जो अर्धपारगम जिल्ली है वह copper ferocyanide की टीक है सबसे ज़्यादा अच्छी होते है तो इसलिए copper ferocyanide पात्र में पिश्टन पी लगा हुआ है और दाब गेज लगा हुआ है अब क्या हुआ पात्र में परासरण की कारण विलायक जैसे ही अर्दपार्गम जिल्ली में होकर विल्यन में प्रवेस करता है तो आप देखो क्या होगा तो मेंट पॉइंट अभी है कि केस नली में विलायक कतल नीचे अभी बाता है आपको कि केस नली में क्या होता है विलायक कतल नीचे करता है ठीक है प्रवाह रोकने के लिए पिश्टन पी दौरा विलियन पर लगाया जाता है परसरण को रोकने के लिए जो क्रिया और ही परसरण की इसको रोकने के लिए विलियन पर लगाया गया आवस्चक भाय दाप विलियन का परसरण दाब कर लाता है जिससे दाब गेस से पढ़ लेते हैं यही है बाई बरकले और हडले की विधी इस दाब गेस से पढ़ लिया जाता है इस परसरण को कि कितना परसरण दाब लग रहा है ठीक है तो देख सकते हो आप कितना ज्यादा असन डॉपिक ता और आपको एक दम आसानी से समझ में आओगा तो इतनी तुम मेरी गरेंटी ठीक है तो भाई एक वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर करके जाएए ठीक है भूलिये के नहीं ओके थैंक्स वॉचिंग देस वीडियो